दोस्तो फाइनली मुंबा इंडियंस और कोलकाता नाइट एडर्स के बीच खेला जा रहा मैच समापत हो चुका है और इस मैच के खत्म होने के बाद पॉइंट स्टेबल में काफी बड़ा उतार चड़ाव देखने को मिला है तो फ्रेंट्स अभी इस वीडियो में हम आपको IPL 2020 का लैटेस्ट पॉइंट स्टेबल बताएंगे और इसके साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे कि परपल कैप और और औरेंज कैप किस प्लेयर के नाम पर अभी दर्ज है तो फ्रेंट्स बहुत ही मचेदार यह वीडियो होने वाला है आपसे रिक्वेश्ट करूँगा कि वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखे और डेली पॉइंट स्टेबल के अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नौटिफिकेशन बिल्को प्रेस कर लें तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आप लोग को सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए फ्रेंट्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आई प्रेंट्स देरिक इस बात की वीडियो के सब्सक्राइब के बाड़े में तो फ्रेंट्स सबसे पहले हम आपको बता दे कि आज की मैच में मुंबे इंडियों की टीम ने कोलकाता नाइट एडर्स को हड़ा दिया जिसके बाद पॉइंट्स टेवल में काफी बड़ा उतार चरहाफ देखने को मिला है और आप बात कर तो यहां पर है किंग्स 11 पंजाब की टीम जहां पर के एकस आईपी की टीम एक मैच खेली है और वहां मैच वो हाड़ गई थी उसके बाद पांचवे पोजिशन पर है चेनने सूपर किंग्स की टीम जहां पर सीएसके की टीम ने IPL 2020 में टोटल दो मैच खेले हैं और एक मै की टीम को जीत हांसिल हुआ था उसके बाद तीसरे पोजिशन पर है मुंबर इंडियन्स की टीम जो की दो मैच में से एक मैच जित चुकी है वही एक मैच हाड़ चुकी है उसके बाद दूसरे पोजिशन के बाड़े में बात करें तो यहां पर है रॉयल चैलेंजर्स बैं कर रही है तो फ्रेंड ये था IPL 2020 का Lattest Points Stable आप बात कर लेते हैं Purple Cap और Orange Cap के बारे में तो Purple Cap और Orange Cap का पूरा लिस्ट आपको हमारे वीडियो के description box में मिल जाएगा तो वहाँ पर से आप Purple Cap और Orange Cap का पूरा सीन देख सकते हैं तो फ्रेंड उम्मिद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell को प्रेस कर ले तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में